Good morning student, welcome to C R international school online study system. <clears throat> बच्चों, आज हम बारहवीं कक्षा से के हिंदी विषय में पोइट्री सेक्शन से तीसरा पाठ पढ़ रहे हैं और तीसरे पाठ का नाम है कविता के बहाने। इस कविता में दो कविताएं हैं, कविता के बहाने और दूसरी है बात सीधी थी। तो आज हम चर्चा सिर्फ कविता के बहाने वाली कविता पर ही करेंगे। ये जो कविता के बहाने से कवि ने आप लोगों तक या पाठकों तक क्या संदेश पहुंचाने की कोशिश की है, पहले उस पर चर्चा कर लेते हैं। इसके जो कवि हैं वो कुंवर नारायण जी हैं और उन्होंने इस कविता को ये बत, कविता के माध्यम से ये बताया है कि जो कविता होती है उसमें पाठकों तक एक ऊर्जा प्रदान करने की अपार शक्ति होती है। कविता के लिए शब्द कोई शब्द जो है वो किसी से संबंध नहीं रखते, वो तो जड़ चेतन के बराबर होते हैं। ये जो कविता है ये अतीत, वर्तमान और भविष्य से जुड़ी हुई होती है। ऐसा नहीं है कि आज लिखी है और ख़त्म हो जाएगी। आप अतीत से पढ़ते आ रहे हैं, वर्तमान में भी पढ़ रहे हैं और आगे भविष्य में भी ऐसी कविताएं पढ़ते रहेंगे। यानी कविता का महत्व क्या है ये आपको बताने की कोशिश की है। कविता जो है उसकी व्यापकता, व्यापकता का मतलब होता है विस्तार। इसका विस्तार अपार है कि आप कविता को कितना ही गहरे भावों में जाकर विस्तार से उसे बखान कर सकते हैं। इसकी कोई सीमा नहीं होती, ना ही ये किसी प्रकार के बंधन में बनती है। जैसी भाषा मिलती है उसी भाषा में रची जा सकती है, इसलिए इसमें भाषा का भी कोई बंधन नहीं है और ना ही समय का। समय का इसलिए क्योंकि किसी भी कवि के मन में कभी भी ख्याल आ सकता है किसी भी कविता को रचने के लिए, तो वो समय की पाबंदी में भी नहीं बंधी होती और ना ही वो भाषा में बंधी होती है। किसी भी भाषा में रची जा सकती है, कभी भी रची जा सकती है। कविता के बहाने नामक कविता के माध्यम से इसका कवि ने ये बताना चाहा है कि इसका आकार भले ही छोटा हो, यानी कविता जो है वो पढ़ने में थोड़ी छोटी लगती हो, लेकिन कभी-कभी उसके भाव बड़े गंभीर होते हैं। आज का जो युग है मशीनीकरण है, ठीक है, टेक्नोलॉजी का युग है और सब तरफ भागदौड़ है। अब ऐसे माहौल में कवि के मन में एक ख्याल आता है, एक डर बैठा है कि क्या कविता रहेगी या मिट जाएगी। यानी जो युवा पीढ़ी है वो इस आधुनिकीकरण के चक्कर में कविता रचना छोड़ देगी या साहित्य में रुचि रख पाएगी, या फिर आगे हिंदी का जो साहित्य है कविता लेखन का, क्या वो ख़त्म हो जाएगा, क्या कविता अस्तित्व में रह पाएगी या नहीं रह पाएगी। इस चीज़ के बारे में उसने सवाल किया है पाठकों से कि कविता क्या ख़त्म हो जाएगी या रहेगी। कवि इसे यात्रा के रूप में मानता है और उस यात्रा की तुलना उसने की है चिड़िया से, फूल से और बच्चे से। ठीक है, अब पढ़ते हैं हम कविता का पहला पैरा।
कविता एक उड़ान है चिड़िया के बहाने। वो कहता है कि कविता को आप कविता मत समझो, उसको एक चिड़िया की उड़ान समझो। जैसे चिड़िया उड़ान भरती है, ऐसे ही कविता भी उड़ान भरती है। अर्थात कविता जब हम रचते हैं तो वो धीरे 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 ऊंचाइयों पर भावों के रूप में, शब्दों के रूप में कवि के मन में उड़ान भरती है, कल्पना के रूप में उड़ान भरती है। कविता की उड़ान भला चिड़िया क्या जाने। कहते चिड़िया की उड़ान सीमित है, वो आकाश की निश्चित सीमा में ही उड़ सकती है, लेकिन कविता की जो उड़ान है वो चिड़िया को नहीं पता कि कविता की जो उड़ान है वो असीमित है, वो कहीं भी पहुंच सकती है, कितनी ही ऊंचाइयों पर जा सकती है, लेकिन चिड़िया की उड़ान इतनी नहीं होती, उसकी निश्चित सीमा है। जबकि कविता की उड़ान अर्थात कविता की कल्पना हम कितनी ही ऊंचाइयों पर कर सकते हैं। बाहर भीतर, इस घर उस घर। कविता जो है मन के भीतर, मन के बाहर, इस घर और उस घर, अर्थात कोई अपना और पराया नहीं रखती है, सब तक पहुंचती है। कविता के पंख लगा उड़ने के माने, यानी कविता में कल्पना के जब पंख लगते हैं और उसके उड़ने का जो मायने है, जो महत्व है, जो अर्थ है, वो चिड़िया क्या समझे। यानी चिड़िया को समझ में नहीं आता, चिड़िया उसकी औकात नहीं समझ पाती है कि कविता की औकात क्या है, उसका महत्व क्या है। क्यों? क्योंकि चिड़िया का महत्व तो सिर्फ आसमान की सीमित ऊंचाई तक है, लेकिन कविता की ऊंचाई कहीं और ज़्यादा है, इसलिए चिड़िया के महत्व में वो नहीं ठहरती, अर्थात उससे कहीं ऊंची उड़ान भर सकती है। कविता और भी ज़्यादा ऊंची हो सकती है, कल्पना के माध्यम से पाठकों तक पहुंच सकती है, ऊंचाइयां ले सकती है, प्रसिद्धि दिला सकती है, लेकिन चिड़िया ऐसा नहीं कर सकती। अब चलते हैं दूसरे पहरे पे। कविता एक खिलना है फूल के बहाने। अभी उसने बताया था कि भाई कविता एक उड़ान है। कविता उड़ान इसलिए है क्योंकि वो कल्पना के माध्यम से उड़ती है, मन में नई नई कल्पनाएं आएंगी तो नई कविता होगी। दूसरे में वो कह रहा है कि कविता एक खिलना है। कहते कविता भी खिलती है, सुंदर दिखती है, सुंदर रची जाती है, उसके भाव, अर्थ, शब्द बहुत सुंदर होते हैं। फूलों के बहाने, कहते हैं जिस तरह से फूल खिलते हैं, फूल खिलते हैं, उसी तरह से कविता भी खिलती है, सुंदर दिखती है। अक्षर जो होते हैं वो अच्छे लगते हैं, भाव अच्छे लगते हैं। आपने भी पढ़ा होगा कोई कविता बहुत अच्छी होती है, वाह वाह क्या बात है, ठीक है, और कोई अच्छी नहीं होती है तो आप उसे पढ़ना पसंद नहीं करते। कहते उसी तरह से कविता भी एक खिलना है, कविता भी खिलती है एक फूल की तरह। कविता का खिलना भला फूल क्या जाने। कहते फूल खिलता है, इतराता है कि मैं बहुत सुंदर हूँ, लेकिन कविता जब खिलती है तो कहते हैं फूल को भी समझ में नहीं आता कि उसका कितना महत्व है। जब वो खिलती है, जब पाठकों तक पहुंचती है, जब लोगों का मनोरंजन करती है, जब भाव उसकी पाठकों की गहराई में जब उतरते हैं तो वो कितनी अच्छी लगती है। कहते फूल को क्या पता।
फूल के उस फूल को उसके महत्व का कोई ज्ञान नहीं है। बाहर भीतर इस घर उस घर, कहते मन के भाव में, मन के बाहर, इधर उधर, बिना मुरझाए महकने के माने कि वो बिना मुरझाए महकती रहती है। क्या कविता, कविता जो है वो बिना मुरझाए महकती है। फूल क्या कभी बिना मुरझाए महकता रहता है? नहीं। फूल जब खिलता है तो वो एक निश्चित सीमा में खिलता है, पंद्रह दिन, बीस दिन, महीने, फिर वो मुरझा जाता है तो उसका अस्तित्व खत्म। लेकिन कविता अगर एक बार खिल गई, कविता अगर एक बार रची गई, कविता एक बार सुंदर बन गई, तो वो युगों युगों तक पाठकों को आनंद प्रदान करती है, अपनी खुशबू प्रदान करती रहती है, अपने भावों से पाठकों को आनंद देती रहती है। तो कविता कभी नहीं मुरझाती, कविता हमेशा खिलती रहती है, हमेशा महकती रहती है, हमेशा पाठकों को आनंद प्रदान करती रहती है। फूल क्या जाने, लेकिन क्या महत्व है कविता का बेचारे फूल को नहीं पता। फूल यहाँ पर असमर्थ है कविता की महत्ता के सामने, ठीक है। फूल सुंदर होता है, महत्व उसका भी है, लेकिन उसका एक लिमिट टाइम है, पंद्रह दिन महीने के बाद वो मुरझा जाता है। लेकिन कविता कभी नहीं मुरझाती, महकती रहती है, सदा पाठकों को आनंद प्रदान करती रहती है। हो गया दूसरा। अब हम चलते हैं तीसरे पैरे पे। कविता एक खेल है बच्चों के बहाने। कहते कविता भी एक खेल है, अर्थात कविता की रचना करना भी एक खेल के समान है। बच्चों के बहाने, बच्चों की तरह बहाना बनाकर, जैसे बच्चे बहाना बना बनाकर नए नए खेल रचते हैं, ऐसे ही कविता भी नए नए शब्दों से एक खेल की तरह रची जाती है। उसके लिए मेहनत की जाती है, उसके लिए एकता का भाव रखा जाता है। सभी मिलजुल कर शब्द एक कविता बनाते हैं। जैसे मिलजुल कर बच्चे खेल खेलते हैं, उसी तरह से कविता भी एक खेल की तरह है। ये भी एक खेल है, एक कला है। अगर किसी को खेल आता है तो इसमें क्या है, कविता को वो और ज़्यादा खूबसूरत बना सकता है। बच्चों के बहाने जिस तरह से बच्चे मिलजुल कर खेल को महत्व को समझते हैं, उसी तरह से। बाहर भीतर यह घर वह घर, बाहर से भीतर से यह घर वह घर, सब घर एक कर देने के माने। जिस तरह से बच्चे खेलते हैं, बाहर भीतर, इस घर में उस घर में, सब घरों को एक कर देने का मायने, यानी सभी घरों को वो समान समझते हैं, कोई भी घर अपना और पराया नहीं समझते। उसी तरह से कविता भी जब रची जाती है तो वो सबके लिए रची जाती है, वो मेरे तेरे के लिए नहीं, किसी भी धर्म के लिए नहीं, सभी पाठकों तक कोई भी पाठक उसे पढ़ सकता है, उसका आनंद प्राप्त कर सकता है। सब घर एक कर देने के माने बच्चा ही जाने। जैसे बच्चा जानता है कि हम सब एक भाव से खेलें, एकता के भाव से खेलें, उसी तरह से कविता भी सबके लिए रची जाती है, सबको एक साथ आनंद देती है, सब पाठकों तक पहुंचती है और युगों युगों तक पाठकों को आनंद देती रहती है। अर्थात कविता, अच्छी कविता रचना भी एक कला है, एक खेल है, जो किसी में भेदभाव ना करते हुए सभी पाठकों तक आनंद प्रदान करती है, सभी पाठकों तक पहुंचती है। आज सिर्फ इतना ही, बाकी अगली कक्षा में अगली कविता पढ़ेंगे। धन्यवाद। घर पे रहें, सुरक्षित रहें।